नमस्कार मित्रो एजुकेशन निकेतन के इस यूटूब चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है 64 प्रारंबिक परिक्षा के उत्तरकुंजी बिहार लोग से वायोग ने जारी कर दिया है आप सभी लोगों ने आधिकारिक उत्तरकुंजी से मिलान भी कर लिया है और अब कट ओफ के खेल से आगे वड़ते हुए प्रारंबिक परिक्षा के बाद अब मुख परिक्षा जहांकि असली खेल और असली प्रतिस्परधा प्रारंब होने वाला है उसकी आज बात करते हैं तो BPSC मुख परिक्षा के संदर्ब में जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले जो बिहार लोग सिवा आयोग ने पाटकरम ने धरत किया है उसकी चर्चा करेंगे और बहुत से मित्रों का कमेंट आ रहा था कि बहुत से विद्दार्थी मित्र पूछ र प्रारंबिक परिक्षा तो एक स्क्रिणिंग है उसमें दिकांशा ब्यरती चटेंगे और जो दस गुना या 12 गुना जो निरधारित है आयोग के अनुसार वो मुख परिक्षा में समलित होंगे तो आज हम बात करते हैं कि मुख परिक्षा के लिए विद्दिन बुक लिस् है आपके मेरिट यानि कि मेधा में जोड़े नहीं जाएंगे मेरिट लिस्ट में एड नहीं होगा यह अंग आपको सिर्फ अहरतांग प्राप्त करना है 33 प्रतिशत एक सोने से दूसरा है समान अध्यन प्रश्ण पत्र एक यह तीन सो अंकों का है और यह तीन घंटे इसके समय निर्धारित यहां से जो है आपके अंक मेधा सुची में निर्धारित होंगे जोड़े जयेंगे समान अध्यन प्रश्ण पत्र्व ये 300 अंकों का होगा और ये भी 3 घंटों का होगा फिर बैकल्पिक भिस है बैकल्पिक भी से 300 अंकों का और समय 3 गंटे यानि कि कुल लिखित परिक्षा जो है समानध्यन प्रश्ण पत्र एक समानध्यन प्रश्ण पत्र दो और बैकल्पिक भी से और समाने हिंदी मिलाकर 1000 अंकों का है जिसमें कि 900 अंकों की अधार पर एक मेदा सुची तयार की जाए अब हम बात करते हैं कि सामान हिंदी में जो सिलेवस आयोग ने दिया है उसको विभाजित किया है कि कि सेक्षन से कितने अंकों का प्रशन पूछा जाएगा तो निबंद तीस अंकों का जिसमें की तीन चार टॉपिक रहेंगे उसमें से आपको किसी एक पर निबंद लिखना है ब्याकरण होगा तीस अंकों का ब्याकरण यानि कि संधी समास आधी इस पर प्रशन बनते हैं सर्वनाम संग्या आधी पर फिर वाक की विन्यास होगा ये 25 अंकों का होगा और संख्षेपन 15 अंकों का होगा यानि कि कुल मिलाकर 100 अंकों का ये समान हिंदी है दूसरा समानध्यन प्रश्णपत्र एक पर आते हैं इसमें जो आयोगने से लिवस ने धारत किया है उसके आधार पर पहला जो खंड है समानध्यन प्रश्णपत्र एक का जो पहला खंड है वो है भारत का आधुनिक इत्यास और भारते संस्कृति दूसरे खंड में है राश्ट्रिय और अंतरराश्ट्रिय महत्यका बर्तमान घटना क्रम और तीसरा है सांख्य की विसलिशन आरेखन और चित्रन अब हम बात करते हैं कि सामान अध्यन प्रश्ण पत्र एक में भारत के आधुनिक इत्यास और भारते संस्कृति खंड में किस-किस किताबों को आपको पढ़ना है और उसको किस प्रकार से रणिती बना कर मुख्य परिक्षा में बढ़ना है आगे तो अध्यन सामगरी के रूप में अगर बात करें तो पुस्तक सुची जो है सिमित रखें अस्तरिया रखें प्रभावी रखें एक पुस्तक को बार-बार पढ़ें बजाबते कि 6-7 पुस्तकों को आप एक-एक बार पढ़ रहे हैं प्रशनपत्र पुस्तक सुची जो है प्रशनपत्र एक के लिए मैं बता रहाँ आपको कि भारत का स्वत्नृता संगर्स विपीन चंडर प्रमाणिक और अस्तरिया बुख है पहिर जो लेखक हैं उसको पढ़ सकते हैं और बेसिक कॉंसेप्ट चुकि क्लियर करना है आपको शुरुवात से पढ़ना चाहते हैं कोई नहीं पढ़ते हैं टाइम है समय है या जो पैसाधमी के लिए के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए NCRT जो है आदुनिक भारत क उसे असपस्ट तोर पर लिखा हुआ है मौरिकला पालकला और पट्ना कलम इसमें से हर एक वर्स एक प्रशन आता है या तो प्रशन बिहार लोक से वायों पूछती ही पूछती है तो इसके लिए आप सार्थक पब्लिकेशन के जो किताब है भारत्य कला संस्कृति उसको प और पटना कलम का तयारी वहां से कर सकते हैं तो यह आप समान अध्यन प्रश्टुपत्र एक का जो पहला खंड है भारत का दुने के थियास और कला संस्कृति यह आपका यहां से कंप्लीट हो जाएगा इससे कोश्चन आप और प्रश्ट्र यहां से कर लेंगे क्योंकि यह बहुत प्रमानिक विसे में पुस्थ दिया है आपको और बार बार आपको इसको पढ़ना है दूसरा खंड जो है भारत का राष्ट्रिय अंतररास्ट्य घटना करम एक ऐसा ब्राट हो जाता है एक साल में जो राष्ट्राश् आपको handle करना है, तो मैं बता देता हूँ कि आपको इसमें क्या-क्या पढ़ना है सबसे पहले तो आप जो भारत सरकार की आधिकारिक वेबसाइट है, प्रेश इंफॉर्मेशन ब्यूरो की उस पर डेली बेसिस पर जो आर्टिकल आते हैं, आप उसको पढ़िए अब बात करते हैं, पत्रिका की, एक पत्रिका अवश्य पढ़िए, रास्ट्रिय अखवार के साथ साथ एक पत्रिका जरूर पढ़िए, उसमें आप सिविल सर्विसेस क्रॉनिकल, प्रतियोगिता, दरपन और दृष्टी करेंट अफिरस टूडे में से कोई एक पढ़िए और योजना और कुर्चेतर पढ़िए इंपढ़िए, ये भारत सरकार की सूचना और प्रकाशन विभाग की अपनी पत्रिका है, और नेट पर अधा अब तीसरा और अंतिम खंड पर आते हैं जो कि है आपका सांखिकी, विसलेशन, आरेखन और चित्रन, बहुत महतपूर्ण पाट है, अगर आपको अच्छा इसको करना है, तो इसको दर्किनार करके आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि 72 अंकों का सांखिकी से सिर्प और सिर्प पढ़ा है तो गनित के लिए जो बेसिक्स अगर जिसकी जिन जिनकी अच्छी नहीं है उनको पढ़ना है तो आसत प्रतिशत्ता सदारण व्याज और चक्रवर्धी व्याज यह कर लें हल आरे सग्रवाल की जो गनित आती है उससे समान गनित और सांखेकी जैसे डेटा इंटर के लिए पाई चार्ड पाई डियाग्राम आदी के लिए स्पेक्ट्रम पब्लिकेशन के जो सांखेकी के पुस्ता के आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं और पिछले पंदरा वरसों में बिहार लोग से वाई उन्हें जो इस स्टेटिस्टिक्स पूछा है उसका आप हल कर लेजिए यहां से आप अच्छा अंकल आ सकते हैं और यह आपको लीड देतेगा स्टेटिस्टिक्स तो यह बात प्रश्ण पत्र एक खतम हो गया अब हम आते हैं प्रश्ण पत्र दो पर प्रश्ण पत्र दो जो है उसमें है कि भारतिराजववस्था का जो खंड है तो भा बहुत साथे चैप्टर आपके कंप्लीट हो जाएंगे भारतिराजववस्था एम लक्षमिकांद को पढ़िए और डीडी बसु को आप रेफरेंस बुक मानके चल सकते हैं अगर और ज्यादा पढ़ना चाहें वैसे अम लक्षमिकांद काफी है फिर वीडी बसु पढ़ स पढ़ते हैं और अंतरास्टे राजिंत पर समाचार पत्र के संपादकिया पढ़िए जो दैनेक जागरन जनसत्ता या हिंदू या इंडन एक्सप्रिस में जो भी आता है तो यह आपका राजववस्था वाला जो खंड है उसमें है अब हम बात करते हैं भारत के रत्ववस फिल करते हैं लेकिन शल्री विख्षध कर रफ कर रखते हैं और मॉळाल की साइट पर विडियो दिया गया है मुचाश्चा अजएite और चेटी से वार्मी NCRT पढ़िये और भारत के भुगोल के लिए मैं है श्वरनगाल के बनवाल के पुस्तक उप्यूक्त और परियाप्थ है और बिहार का भुगोल से समझ प्रश्ण के लिए पढ़ना है तो के बीसी नेनों की पुस्तक पढ़ सकते हैं और क्रिसी रोड में त पुस्तक पढ़ सकते हैं और विवास प्रश्ण को पढ़ सकते हैं और चुकि करेंट समसमाईक भी पूछा जाता है उस खंड में जैसे की साट बासट में प्रश्ण था इसरो से संबंदित और उसकी मात्वाकांची परियोजनाओं से संबंदित तो विज्यान प्रगती प प्रश्णों का नियमित अभ्यास कीजिए एक ट्रेंड देखिए अभी 63 मुख परिक्षा होने वाली है तो 300 मुख परिक्षा में किस प्रकार के प्रश्ण आये हैं वह आपको आगे के तैयारी में मदद करेंगे और प्रतिक मुद्दे पर समसमाई घटनाओं को अपडेट कीजिए कुछ आधिगारिक डेटा आधिगारिक आंकले उसको आप विसलेशन करते वक्त जरूर दें शॉर्ट नौट का प्रयोग करें विंदुबार लिखें इससे आपको परिक्षा के समय में दोहराने में आसानी होगी और दिर्ग उत्तर या प्रश्णों को 20 मिनिट मे लिखने का प्रयास करें मैप और फ्लो चार्ट बिनाने का प्रयास करें यह उत्तर लेखन शैली विक्सित करने में मदद मिलेगा और आपको बहत लाब होगा तो मुख परिक्षा के रणिती के लिए आज बस इतना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रणिती के बाद बहुत देने बाद